दोस्तों, आज हम करने वाले हैं unboxing and review of this noise tune active bluetooth earphone और बताएंगे इस earphone के build quality कैसी है, कैसी है इसके features, कैसा रहेंगे इसके sound quality हर चीज पुर डेटेल में जानने के लिए वीडियो को अंटक देखिएगा जरूर नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अभी से गुपता और आप देख रहे हैं learnavi.com हर दिन सिखो कूछ नाया सो गाइस यह हमारा noise tune active का box जो बिल्कुल gray color में आया है मेरे पास black color वाला neck band है, अगर आप चाहों तो different color में भी यह available है मैं link description में देदेंगा, डिरेक्टल आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते है और backhand side में यहाँ पर कुछ basic information mention किये हुए है जो हम आगे आपको इस वीडियो में अलड़ी बताने वाले है तो चलिए बीना किसी देरी कि सबसे पहले फटा-फट इस box को हम यहाँ से खोल लेते हैं कुछ इस तरह से तो जैसी हम box को खोलते हैं सबसे पहले हमें edit top हमारा bluetooth neck band देखने को मिल जाते हैं दो प्यर के air tips मिलते हैं तो according to your requirement आप इनको यूज कर पाएंगे अगर आप इस cover को उठाते हैं तो ठीक इसके नीचे आपको मिलता है एक user manual जहाँ पे कुछ basic guideline दिये हुए हैं इस neck band की features के बारे में इसके इलावा आपको यहाँ पर मिलता है one product registration card जहाँ पर mention किया हुआ है to claim the warranty आपको इस product को noise की official website पर registration करना पड़ेगा तो यह है वो सारे के सारे accessories जो आपको इस box में देखने को मिलते हैं अब चलिए सब को रखते हैं side में और बात करते हैं हम अपना noise tune active neck band के बारे में के बात करें it is completely made up of plastic and rubber उपर का जो हिस्सा देख रहे हैं बहुत ही जदा flexible आप देख सकते हैं मैं very easily इसको इस तरह मोड़ सकता हूं अगर आप चाहूं तो इसको मोड़ के pocket पे कर सकते हैं no problem on that बाट में pocket में carry करने के लिए कोई भी neck band को recommend बिल्कुल भी नहीं करूंगा ठीक इसी तरह अगर आप नीचे का wire देखेंगे it is also made up of rubber और इसकी quality मुझे काफी सही लगी not bad at all अगर हम इसकी यह टिप्स की बात करें यहां पर magnetic lock के साथ में आता है तो अगर traveling ओगरा करते हैं और आप चाहते हैं कि भाई इसको अपने कभी मानलो किसी से बात ओगरा करना है निकाल करका चाहों तो अपने गरदन वी इस तरह से लटका सकते हैं very easily unfortunately इस पे अभी आपको कोई भी smart magnetic lock का feature नहीं मिलता है बहुत सरे neck band ऐसे होते हैं जिसको भाई अलग कर कर दो तो गाने खुद बखुद बजने लगते हैं जोइन कर दो तो भाई गाने खुद बखुद पोस हो जाते हैं इस तरह का कोई भी feature आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगी बस आप इसको अपने गरदन में इस magnet के help से लटका सकते हैं that's all और एक चीज आप से बहुत बताना चाहूंगा इसमें जो magnet दिया हुआ है बहुती light magnet मुझे यहां पर लगा मतलब कोई हलका से बेगर ही हिल जाता है तो बहुतना सही नहीं लगा as compared to other neckband जो मैंने अभी तक use किये हैं अगर हम इसके looks के बात करें तो looks देखने में काफी सही लगता है इस ear tips के उपर में जो noise का logo दिया हुआ है वो इसके looks को और भी ज्यादा बहतर बना देता है लेकिन I wish अगर यह उपर का ear tips दिया हुआ है अगर यह metal का होता तो देखने में और भी ज्यादा premium लगता but it is completely made up of plastic so look is good but not the best अगर हम neckband के left hand side में देखे तो यहां पर बस noise का branding दिया हुआ है इस तर पारे के सारे buttons आपको right hand side में ही दिये हुए है तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको तीन बटन देखने को मिलता है वोल्यम आप वोल्यम डाउन और सेंटर में मिलता है इसी के साथ साथ आपको यहां पर चार्जिंग इंडिकेटर कहीं पर भी नोटिस नहीं होगा लेकि इसके help से आप इस earphone को चार्ज कर पाएंगे और ठीक इसके निचे दिया हुए the microphone hole अगर हम इस neckband की total charging time की बात करें तो वो है around 1.5 hours तक्रिबन 1.5 घंटा में यह Bluetooth neckband fully charge हो जाता है और मैंने इस neckband को पूरा दिन यूज़ किया है और अभी भी इसमें कुछ परसं तक battery बचे हुए हैं तो battery backup बहुत ही अच्छे मिलते हैं अगर आप around 60-70% के आसपास volume पे गाने सुनते हैं तो very easily up to 10 hours की battery backup आपको मिल जाते हैं दोस्तों अगर हम इस neckband की बाकी के features के बात करें तो यह neckband आता है with Bluetooth 5.0 support के साथ में और जो Bluetooth का range है वो भी काफी बहतरीन आपको देखने क को मिल जाता है IPX5 water restriction के साथ में आता है इसका मतलब हलके फुल के बारे इसके बुंदे हो या फिर अगर आपको sweating होगा होता है exercise करने में तो no problem on that इतना तो भाई पानी यह handle करी लेता है इसे के साथ साथ इसका एक feature मुझे बहुत ही अच्छा लगा वह है dual pairing mode आप एक साथ द ठीक इसे तरह volume down को अगर आप continuously तीन सेगन तक प्रेस करकर रखते हैं तो यह previous song very easily play कर देता है चलिए एक बार हम फिर से दिखाते है volume down को तीन सेगन तक प्रेस किया तो आप देख सकते हैं इससे पहले जो गाना बज़रा था वो खुद बाखुद यहां प्रिवेस ट्रेक प्ले हो जाते हैं तो बटन जो है कापकी अच्छी तरह से यहां पर काम कर रहे हैं ठीक इसे तरह जो center button आप देख रहे हैं इससे यूजिव काले सुने हैं हाई बेस वाले सुने हैं और हर तरह के साउंड में आपको इनेक बैंड काफी बहतरीन साउंड कोलेटी प्रोवाइट करके दे देता है इस पेसलिए अगर आपको काफी ज्यादा पसंद आएगी no doubt at all अगर हम इसकी माइक की बात करें तो दोस्तो दियूरिंग कॉल्स आपको माइक काफी अच्छा है not bad बाट इस पे noise cancellation का support नहीं मिलता है तो अगर आप मां लोग किसी से बात कर रहे हैं आपके surrounding में सोर सरबा हो रहा है तो definitely सामने वाले बंदे को भी आपकी surrounding की sound साप साप सुनाई देगी तो ये चीज मुझे उतना अच् हो या फिर यह फोन हो at least उस पे noise cancellation का support होना चाहिए especially during calls अब आते हैं हम last segment की और भाई पहनने में comfortable कितना है तो भाई पहनने में बहुत ही comfortable है no problem at all आप देख सकते हैं मैं इसको पुरा दिन यूज किया हो तो आप जितना भी इसको हिला लो कुछ भी कर लो ये आपकान से नि आज के इस वीडियो में जो भी चीज़े मेंने महसूस किया इस नेक बन के regarding हमने आप सभी को सब कुछ साब साब बता दिया फिर भी अगर आपके मन में कुछ भी सवाल है तो आप नीचे comment पर लिख के पूछ सकते हैं आपका भाई जवाब जुरूर देगा उमिद करता हू और इसी सपोर्ट हमारे चैनल को भी हो जाएगी तो भाई लोग फड़ा सपोर्ट कर दिजिएगा चैनल वीडियो पहले बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अल्सों हिट डिप बेल आइकॉन ठेंक्स फर वाचिंग मिलते हैं अपने नेक्स वीडि